नमस्कार दोस्तों, आज बताने वाला हूं आपको, अगर आप business स्टार्ट करने को सोच रहे हैं और चाहते हैं आपकी कम कॉस्ट हो और जल्दी से आपका business शुरू हो जाए, तो आप sole proprietorship के अंदर रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं अपने business का। तो चलिए आज डिटेल में समझेंगे कि कैसे सोल प्रोप्राइटर में रजिस्ट्रेशन होगा और कैसे आप मिनिमम 15 डेज़ के अंदर आप अपना business शुरू कर सकते हो। 15 दिन से भी कम का टाइम पे आप अपना business शुरू कर सकते हो सभी रजिस्ट्रेशन लेने के बाद। तो चलिए डिटेल में समझेंगे कि कैसे आप proprietorship इजीली proprietorship के अंदर, sole proprietorship के अंदर रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। उससे पहले बताना चाहूँगा, जो भी भाई बंधु मेरे चैनल पे पहली बार है, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह का content आपको मिलता रहे। दोस्तों सबसे पहले हमें समझना होगा कि sole proprietorship होता क्या है। देखो, sole proprietorship बहुत पॉपुलर है इंडिया के अंदर, ठीक है, क्योंकि ये जो business है sole proprietorship, ये इजीली शुरू हो जाता है और इसमें पैसा भी कम लगता है, कॉस्ट बहुत कम होती है। पंद्रह दिन के अंदर आप business शुरू कर सकते हैं, सभी रजिस्ट्रेशन ले सकते हैं और जल्दी से शुरू हो जाता है business. सोल प्रोप्राइटर में एक सिंगल पर्सन ही business का मालिक होता है, वही सारे फैसले लेता है, वही सारे डिसीजंस लेता है। सोल प्रोप्राइटर के अंदर पर्सन जो है, इंडिविजुअल जो है, वो business नेम को पहले डिसाइड करता है और इजीली उस नाम को यूज़ कर सकता है sole proprietorship में business करने के लिए, business को स्टार्ट करने के लिए। उस नाम को बस उसको थोड़ा सा रिसर्च करना होता है, वेरीफाई करना होता है, क्या उस नेम को पहले से किसी और ने तो रजिस्टर तो नहीं करा रखा, पहले से कोई और तो यूज़ नहीं कर रहा। बस थोड़ा बहुत रिसर्च करना होता है और उसके बाद आप उस business नेम को sole proprietorship के अंदर रजिस्टर्ड करा के आप अपना business स्टार्ट कर सकते हैं, जहाँ पे आपको कंप्लायंसेस भी बहुत कम फॉलो करनी पड़ती है। वहीं दूसरी तरफ अगर पार्टनरशिप की बात करें या प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की बात करें, जहाँ पे बहुत सारा टैक्स का बर्डन और साथ ही साथ कंप्लायंसेस का बर्डन होता है। तो चलिए समझते हैं कि sole proprietorship स्टार्ट करने के लिए क्या-क्या रजिस्ट्रेशन लेना होगा, कैसे सोल, sole proprietorship स्टार्ट किया जा सकता है। देखो, सबसे पहले आप business का नाम डिसाइड कर लेंगे। business का नाम डिसाइड करने के बाद आपको कुछ रजिस्ट्रेशंस लेने होंगे sole proprietorship को चलाने के लिए। सबसे पहले आता है शॉप एंड एस्टेब्लिशमेंट रजिस्ट्रेशन, ठीक है। शॉप एंड एस्टेब्लिशमेंट एक्ट के अंदर रजिस्ट्रेशन ले सकते हैं। ये अलग-अलग स्टेट्स के हिसाब से इसकी रेगुलेशंस होती है, इसकी अलग-अलग वेबसाइट्स होती है, हर स्टेट का हिसाब किताब अलग-अलग होता है। उसके बाद आप उद्यम रजिस्ट्रेशन ले सकते हैं उस business नेम से जिस business नेम को आप यूज़ कर रहे हैं अपने sole proprietorship के अंदर। उद्यम रजिस्ट्रेशन को ही एमएसएमई रजिस्ट्रेशन बोला जाता है। फिर उसके बाद आप उसका जीएसटी रजिस्ट्रेशन ले लेना। फिर आपको एक ओपन कराना होगा बैंक अकाउंट उस business नेम से, करंट अकाउंट, ठीक है, उस business नेम से। चाहे तो आप सेविंग अकाउंट का भी यूज़ करके कर सकते हो अपना business, अगर आप करंट अकाउंट ओपन नहीं कराना चाहते तो। उसके बाद आपको ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन कराना होगा। ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो भी आपने business नेम डिसाइड किया है ठीक है, वो नाम प्रोटेक्ट हो जाए ताकि जब business बड़ा हो आपका, आप अपने sole proprietorship का कन्वर्जन किसी और कॉन्स्टिट्यूशन में कराओ, जैसे प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में, पार्टनरशिप फॉर्म में, तो ईजीली हो जाए क्योंकि नाम आपके नाम से होगा, वो business नेम आपके नाम से होगा। अगर ट्रेडमार्क करा लेंगे तो, तो ट्रेडमार्क ज़रूरी है ताकि आपका नाम जो है, ट्रेड नेम जो है वो प्रोटेक्ट रहे, कोई उसे यूज़ ना कर सके। फिर आपको यहाँ पे फसाई रजिस्ट्रेशन लेना होगा या फसाई लाइसेंस। ये उनके लिए है जो फूड business के अंदर है, फूड business में इंगेज है, उनके लिए इस तरह का रजिस्ट्रेशन उनको लेना होगा। उसके बाद इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट कोड के अंदर रजिस्ट्रेशन ले लेना, इंपोर्ट एक्सपोर्ट रजिस्ट्रेशन होता है, लाइसेंस होता है ये, जिसको हम आईईसी कोड भी बोलते हैं। ठीक है, अगर आप इंपोर्ट और एक्सपोर्ट business कर रहे हैं, मतलब एक्सपोर्ट करते हैं, आपका जो business है वो एक्सपोर्ट से रिलेटेड है या इंपोर्ट ज़्यादा करते हैं, तो उसमें आपको ये बेनिफिट देगा। उसके बाद आपको लेना होगा टैन नंबर। ठीक है, अगर टीडीएस की लाइबिलिटी आ रही है तो आपको टैन नंबर लेना होगा। इन सभी रजिस्ट्रेशन लेने के बाद आप अपना business ईजिली स्टार्ट कर सकते हैं। चाहे तो आप ट्रेडमार्क छोड़ सकते हैं या टैन नंबर छोड़ सकते हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट छोड़ के छोड़ सकते हैं। चाहे तो आप उद्यम रजिस्ट्रेशन ले लो और जीएसटी रजिस्ट्रेशन ले लो, दो रजिस्ट्रेशन लेके भी business को शुरू कर सकते हैं। लेकिन अगर ये सारे रजिस्ट्रेशन ले लेते हैं तो इन फ्यूचर आपको प्रॉब्लम नहीं होगी अगर business आपका बड़ा होता है तो। इस प्रकार से आप इजीली कम कॉस्ट में अपने business को शुरू कर सकते हैं। इसमें कंप्लाइंसेस कम फॉलो करना होता है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट लेने के बाद कोई रिटर्न नहीं जाती, फसाई रजिस्ट्रेशन लेने के बाद कोई रिटर्न नहीं जाती, नहीं ट्रेडमार्क लेने के बाद कोई रिटर्न जाती है। जीएसटी नंबर लेने के बाद बस जीएसटी की रिटर्न जाती है। एमएसएमई में भी कोई रिटर्न नहीं जाती, बस आपकी यही रिटर्न जाएगी जीएसटी की और इनकम टैक्स की आईटीआर जाएगी, बस दो ही रिटर्न जाएगी। कंप्लायंसेस का बर्डन कम, proprietorship business के अंदर बहुत कम कंप्लायंसेस को फॉलो करना होता है और टैक्स का बर्डन भी कम होता है। इस प्रकार से आप इजीली अपने business को शुरू कर सकते हैं। वही दूसरी तरफ अगर आप कंपनी में रजिस्ट्रेशन लेते हैं, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में, तो आरओसी के भी एक्सपेंसेस होते हैं। आरओसी का आपको अलग से रिटर्न फाइल करनी होती है, कंप्लायंसेस का बर्डन होता है, आपको एक सीएस भी हायर करना पड़ता है, कंपनी सेक्रेटरी, उनकी फीस अलग होती है, स्टैट्यूटरी ऑडिट होता है, ठीक है, टैक्स ऑडिट होता है। हालांकि यहाँ भी ऑडिट होता है लेकिन यहाँ पे कुछ लिमिट है, एक लिमिट पे होता है ऑडिट और एक लिमिट पे ही टैक्स देना होता है, लेकिन कंपनी में ऐसा नहीं है। तो समझ गए दोस्तों, इस प्रकार से आप sole proprietorship के अंदर अपने business को स्टार्ट कर सकते हैं ईजिली और कम खर्चे में। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।